उन्होंने लिखा कि भला कैसे बचे आतंक के शूल से बच्चे पाकिस्तान में आप जानते ना अनेक बच्चों को आतंक वादियों ने मार दिया मैं इन बच्चों की मुस्कुराहटों के नाम करता हूं आपके नाम करता हूं उन्होंने लिखा कि भला कैसे बचे आतंक के स्कूल से बच्चे बड़े सेहमे सब लोटे नहीं इस्कूल से बच्चे खुदा रहने के लायक अब नहीं दुनिया रही तेरी यह कहकर सो गए कबरों में प्यारे फूल से बच्चे तो एक हैसास है जो कभी उसे रूपांत्रीत कर देता है मैं कीरती जी को बुलाता हूं उन्होंने जो भगमान महवीर स्वामी की बंदना अपने शब्दों से रूपांत्रीत किया वो आपके सम्मुक प्रस्तुत करेंगी एक बारतालियों के साथ स्वागत कीजिएगा डॉक् अपने मा के आचल को रॉशन कर दिया ऐसा मुझे लगा एक बार जोरदार तालिया इस बज़ी के लिए बज़ाएं बजयु mandate बाच्चों के नंय हातों को चांड- सितारे छूने दो चार किताबें पढ़कर ये भी हम जैसे हो जाएंगे तो बहुत आगे बड़े ये बच् में साथ देना तो मुझे लगेगा कि हमारी प्रार्थना हमारी आराधना इश्वर तक पहुंच रही है मैं प्रारम करते हूं सुनेगा तूटी नईयां तेज है धार तूटी नईयां तेज है धार मुश्किल में है ये संसार तूटी नईयां तेज है धार मुश्किल में है ये संसार हरने सारे जग की पीर फिर आ जाओ महावीर तूटी नईया पीछे के लोग भी सादे कि तूटी नईया तेज है धार मुश्किल में है ये संसार हरने सारे जग की पीर फिर आ जाओ महावीर हिंसा की लपटों के बीच घिरी मानव तारोती, फिर मानव तारोती, अत्या चार सहन कर धरती, अपना धीरज खोती, अपना धीरज कोती देने आओ शांती संदेश, सच करो दूशित परिवेश, बदले मानव की तकदीर, फिर आजाओ माहावीर तूटी नईयां तेज है धार, मुश्किल में है ये संसार, हरने सारे जग की पीर, फिर आजाओ माहाँ और विशेश परंतियां सौपती हुँ, कि निर्ममता देखो पश्यों को मार मार कर खाए, मार मार कर खाए नियम यही है जैसा खाए वैसे ही बन जाए, वैसे ही बन जाए, आब से छोड़ो मा साहार, आब से, एक साथ ताली बजा कर साथ दे कि अब से छोडो मा साहार और अपना लो शाकाहार कनमन कर लो निर्मल नीर फिर आ जाओ महावीर तूटी नईया तेज है धार मुश्किल में है ये संसार हरने सारे जग की पीर फिर आ जाओ महावीर और मैं जन्म से तो जैन नहीं हूँ लेकिन कर्म से जैन धर्म के प्रतेख नियम का पालन करने का पूरा प्रयास करती हूँ अंतिम पंक्तियां सुनाती हूँ वंदरा की सुनिये किनमो कार एक महा मंत्र है जिसने भी अपनाया अपने जीवन में उसने अदभुत परिवर्तन पाया जीओ और जीने दो भाई जीओ और जीने दो भाई छोड़ो धन की पाप कमाई जोड़ो पुन्यों की जागीर फिर आजाओ महावीर तूटी नईया तेज है धार मुश्किल में है ये संसार हरने सारे जग की पीर बहुत बहुत धन्यवाद, एक छंद से मैं बात शुरू करना चाहती हूँ, सुनिएगा, देश के नौजवानों से अपील करते हुए मैंने छंद लिखा है, कश्मिरी लाल जी हमेशा ही उनका वरध हस्त रहता है सारे कवियों पर, छंद मैं समर्पित करती हूँ, सुनिएगा, इस छोटी सी बच्ची ने जिस तरह की कविता सुनाई, तो मुझे भी प्रेणा मिल गई, एक छंद मैं सुनाती हूँ, सुनिएगा, यह देखे, चार-पांच लोग, बेटा, आपको सुनाईगा, तो इस कवितरी के मन में जो ज्वार उरता है भावनाओं का वो एक गीत की शकल लेता है, आपके सामने प्रस्तुत करती हूँ, श्रंगार की कविधा भी आपको मैं सुना दूंगी, लेकिन जो मूल आफशकता है आज के समय की, वो रचना मैं आपको अवश्य सुनाना चाहती हूँ, रचना मैं शुरू करती हूँ, यहां बेहने जो बैटी हैं, बहुत चुपचाप बैटी हैं, बहुत खामोश बैटी हैं, लेकिन उनका भी समर्थन मैं चाहूँगी क्योंकि वहाँ आप इतनी सारी ह यहां में अकेली हूँ तो आपका समर्थन मुझे मिलेगा तो मुझे लगेगा कि मेरा यहां अना साथ तक हो गया शुरूबात करती हूं सुनि पैं सिमा पर दुश्मन की गोली जितने होसले के साथ मैं सुनाउंगी आप का भी उतना ही सास साथ और उतना ही सास मैं मुढ़ू किसी माँ पर दुश्मन की गोली ने ललका रहा है क्या सिंगों का देश कभी चूहों से हारा है मैं उझे सिंगों वाली तालियां चाहिए हमारा देश चुप रह जाता है इसलिए उस पिद्दी से देश की हिम्मत पढ़ जाती है सारे लोगों का एक साथ समर्तन मांगूंगी कि सी माँ पर दुश्मन की गोली ने ललका रहा है क्या सिंगों का देश कभी चूहों से हारा है और पंक्तियां सुनेगा कि भस्म हो गया था पैसट में पाक युद्ध की होली में भीक समझ कर डाल दिया लाहर कराची जोली में अब के युद्ध हुआ तो ना फिर ताशिकंद दोहराएंगे पूरे पाकिस्तान पे अब के तीन रंग लहराएंगे बहुत बहुत धन्यवाद कि पूरे पाकिस्तान पे अब के तीन रंग लहराएंगे धदक धदक धदकेगा धदक धदक धदकेगा अगनी का अंगारा है क्या सिंगों का देश कभी चुहों से हारा है और हम लोग महावीर स्वामी जी के वन्शज हैं गौतम बुद्ध के अनुयाई हैं लेकिन हम लोग अहिंसक हैं लेकिन हम लोग कायर नहीं हैं ये पंक्तियां कहना चाहती हूं कि शांती दूत हैं हम दुश्मन परवार न पहले करते हैं इसका अर्थ लगा मत लेना हम लड़ने से डरते हैं फिर भोले भाले शंकर को प्रलयंकर होना होगा नेत्र तीसरा खोल के बम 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 हर हर होना होगा थर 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 कांपेगा थर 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 कांपेगा आपकी तालिया मांगती हूं कि थर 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 कांपेगा अब के चांद सितारा है क्या सिंगों का देश कभी चूहों से हारा है और जो वीर सैनिक सीमा पर तैनात होकर हमारी रक्षा करते हैं वे भी रिष्टे में हमारे कुछ लगते हैं अभी कुछ दिन पहले मैं बंगलादेश की बॉर्डर पर अपने सैनिकों के सामने कावेपाट कर रही थी मैंने महसूस किया कि कितनी कठिन विशम पर इस सितियों में वो लोग अपना काम करते हैं तो वो सैनिक भी हमारे कुछ रिष्टे में लगते हैं किसी के भाई हैं, किसी के चाचा हैं, किसी के फूफा हैं, किसी के मामा हैं मैंने आसों से बीगी हुई पंक्तियां लिखी हैं आप लोग करुणा के साथ सुन लिजेगा किसी मा की रक्षा करते जब चलती सी मा पर गोली किसी बहन की राखी होंगे किसी सुहागिन की रोली बाबा का आशीश और मैया के आचल की छैया बाबा का आशीश और मैया के आचल की छैया पापा चाचा मा माताओ और किसी के हैं मैं देखना चाहती हूँ मेरे देश के लोग अपने सैनिकों का कितना सम्मान करना जानते हैं किसी मा की रक्षा करते जब चलती सी मा पर गोली किसी बहन की राखी होंगे किसी सुहागिन की रोली बाबा का आशिश और मैया के आचल की चैया पापा चाचा मा मताओ और किसी के है और अपने हाथ खोलेगा उनके सम्मान में कि पापा चाचा मा मताओ और किसी के है भाईया तुम पर नाज में है, सारा देश तुम्हारा है, क्या सिंगों का देश कभी चुहों से हारा है और आज के दिनांक में, अज की तिथी में, मेरी आपकी हम सब की क्या इच्छा है, एक ही इच्छा है कि अब बहुत हो चुका, बहुत हो चुका अब हम क्या चाहते हैं, सुनिएगा, कि अब के आरपार होगा ना कोई भी माफी होगी सिंग गर्जना ही चुहों के मरने को काफी होगी क्या कहने हैं कि सिंग गर्जना मुझे पता था आप लोग बात समझेंगे कि सिंग गर्जना ही चुहों के मरने को काफी होगी और युद्ध करेंगे और नफरत की खाई को भी पाटेंगे कुटल इरादों बाले अबके सिर्फ धूल ही चाटेंगे कुटल इरादों बाले अबके सिर्फ धूल ही चाटेंगे घर घर गूजेगा भारत का जय जय कारा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा है हमको अपनी जान से प्यारा देश अमारा है बहुत बहुत धन्यवाद जय भारत जय हिंदुस्तान किसी कवी को नहीं का इनों ने एक और उस आशी शनल ने प्राण निकाल दिये तिरंगा नहीं जुकेगा उससे नहीं का एक और हमारे उम के लिये था चले के लिए ये तो बड़ो तक जाते हैं सुनने के लिए बड़ोथ में भी जाते हैं सुनने के का हा कहते हैं ना बदन होता है बूढ़ा दिल की पित्रत का रड़ता है कि बदन होता है बूढ़ा दिल की फितरत कब बदलती है पुराना कुकर क्या सीटी बजाना छोड़ देता है तो अपनी अपनी उमंग है अपनी अपनी मस्तियां है उम्रिस में क्या करेगी एक मुक्तक सुनाती हूँ सीधे सीधे आपके सामने गीत सुनाती हूँ या मेरी बहने भी बैठी हैं हमारे देश में पती-पत्नी का संबंध कैसा होता है मैसूस करना मेरी बात को कि हमारे देश में पती-पत्नी का संबंध कैसा होता सुने कि तलाक में तै हुआ सामान बराबर बाटे जाएंगे कि तलाक में तै हुआ सामान बराबर बाटे जाएंगे मगर थे तीन बच्चे इनको कैसे बाट पाएंगे और जज को देखा जो उल्जन में तपतनी ने कहा पति से चलो हमको भी क्या जल्दी है अगले साल आएंगे चलो हमको भी क्या जल्दी बाई डॉक साम कमाली करती है यह तो आपने कहानी यहां समाप्त नहीं होती आगे भी बढ़ती है कि बिताए दिन सभी दोनों ने हिल मिलकर बहुत अच्चे मगर दोनों के सपनों के उड़े एक साथ पर खचे और समस्या तो जहां की थी वहीं पर रह गई क्योंकि कई लोगों ने हिसाब लगा लिया देख रहे हैं कि समस्या तो जहां की थी वहीं पर रह गई क्योंकि अगले साल उन दोनों को जुडवां हो गई बच्चे आजकल प्रेम प्यार कैसा हो गया आजकल नौजवान प्रेम कैसे करते हैं सुनिए कि समर्पित भावनाओं का सदा उपहास करते हैं कि यूज एंड थ्रो की थ्योरी में अडिग विश्वास करते हैं और नए इस दोर के इन मजनों से दूर ही रहना मुहबत ये नहीं करते ये टाइम पास करते हैं मुहबत ये लेकिन लड़कियां भी भोली नहीं रही हैं लड़कियां भी उशार हो गई हैं कैसे उशार हो गई हैं सुनिए इनके दिल के दर्वाजे पे अक्सर गार्ड होते हैं और उनी से दिल लगाती हैं उनी पे जहां लुटाती हैं कि जिनकी जेब में 10-20 ग्रेडित कार्ड होते हैं कि जिनकी जेब जबसे मैंने ये पंक्तियां लिखी हैं तब से मंच के बहुत सारे कभी अपने अपने क्रेडिट क्रेडिट कार्ड की ज़रूरती नहीं है वह विजिटिंग कार्ड दिखा करी क्रेडिट कार्ड का काम चला लेकिन उस्हें रोते हुए जीना रोते हुए मरना सुईकार नहीं था इसलिए उसने हसने की कोशिशे की आजकल मुबाईल का जमाना है वाटसेप का यूग है हसाने का काम वाटसेप करने लगे हैं एक लड़की ने लड़के को WhatsApp पर मेसेज किया कि जिया बेकरार है, छाई बहार है जल्दी आकर मिलने वरना दूसरा तैयार है बहुत अच्छे दोप साफ इधर से भी आवाज आ रही है इधर भी दूसरा तैयार है देखे एक मेसेज मेरे पास भी आया जिसे पढ़कर मैं बहुत असी जाना मेरा जनाजा उसकी गली से यारों कि मत ले जाना मेरा जनाजा उसकी गली से यारों नहीं तो उसकी मा कहेगी कि कमबग्त मरते मरते भी एक चक्कर लगा गया बहुत अच्छे दोप साफ कमाली कर जाते है एक पती ने पतनी को वाटसेपर मेसेज किया कि बेवपूफ था शहां जहां जो इतना खर्चा कर दिया क्या मिल गया ताज से हर रात नहीं मुम्ताज आ जाती उस पैसे के ब्याज से जब इस आशीश अनल की शादी का समय आया तो मैंने एक रिष्टा सुझाया मैंने का आशीश शादी करनी है तो करो नहीं करनी है तो मत करो लेकिन कम से कम जाकर लड़की तो देखाओ तो इन्होंने जवाब दिया कि कीरती जी मुझे तो पसंदी नहीं है शादी से पहले लड़की देखने का काईदा क्योंकि जब कुए में कूदना ही है तो फिर गहराई नापने से क्या फाइदा बहुत अच्छे फीरती जी सुना दो बस यही हसी मजाग यही मस्ती यही उमंग हम लोग चाहते हैं कुछ दिनों बाद होली का तियोहार आने वाला है हाँ उसकी मस्ती का गीत सुना दो तो उसी की शुरवात कर देती हूं आज से बहुत बढ़िया गीत है तो गीत मैं आपके सावने प्रस्तुत कर देती हूं लेकिन सारे लोग उसी उमंग के साथ सुना एक बार तालियां बजा कर बता दीजे कि आप उसी उमंग के साथ सुनेंगे यह बहुत ही बढ़िया की सबसे जादा अतालिया कश्मिरी इलाल जी बजा रहे हैं नहीं देखिए अच्छा लगता है इतने बुजुर्ग हैं लेकिन फिर भी इतनी उमंग हैं मन में होना चाहिए ऐसा कीड़ी जी बड़ात का आदमी बुढ़ा नहीं होता वो असी साल का होता तो उसके अंदर एक बच्चा पैदा नहुना शुरू हो जाएं तो दुबारा से बच्चे होने शुरू हो गए हैं हमारे चाहँ आएसा ही लग रहा शुरूआत करती हूं मैं ब्रज के पास के रहने वाली हूं वहां होली कैसे खेलते हैं उसी गीत से शु कि तुद्रू करती हुं सुने। अगे नहीं बढ़ने वाली मैं, मुझे सुनने का एक तरीका है। उसी तरीके से सुने। ओली के लोरे, Hey उनको इकों की जरुरत होती है मैं कवित्री हूँ, मेरे शब्द पहुँचने चाहिए आप-तक कि मिटा कर उंची नीची जात, बुला कर पिछली कडवी बात, आज फिर हाथ में लेकर हाथ, होली खेलो रे, होली खेलो रे, होली, मजा नी आ रहा मुझे, मिटा कर उंची नीची जात, बुला कर पिछली कडवी बात, आज फिर हाथ में लेकर हाथ, होली खेलो रे, होली खेलो रे, तन है रंगिला, जुमन है रंगिला, जुमोसम है अलबेला, लाल हरा पिला देखो के सरिया निला, देखो रंगों का है मेला, हवा में गुला पसंती रंग, हवा में गुला पसंती रंग, कुए के पानी में भी भंग मचा है, होली का हुड़ दंग, होली के लो रे, होली के लो रे, रंग से भर भर मार लो सरसर प्यार भरी पिछकारी, प्यार के रंग में मन की उमंग में रंग जाए दुनिया सारी, की ऐसे जम कर मलो गुलाल ऐसे, जम कर मलो गुलाल गुलाबी हो जाएं सब गाल ऐसे, जम कर मलो गुलाल गुलाबी हो जाएं सब गाल रंग ना उतरे सालो साल, होली केलो रे होली केलो रे होली केलो रे होली केलो रे और बहकी हुई है चाल बिकरे बहकी हुई है चाल बिकरे हुए है बाल मीठी लगे है गाली गलीयों में घुम घुम मस्ती में जुम जुम नाचो दे दे ताली आज के दिन है पूरी छूट खजाना लूट सके तो लूट किसी का दिल जाए ना तूट होली के लूरे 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 होली